नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। PhD admission रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है, तीन यूनिवर्सिटी से कुछ लेटेस्ट अपडेट आया है, तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहां जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है राजस्थान विश्वविद्यालय, Rajasthan University. तो यहाँ का जो एडमिशन का जो लास्ट डेट था, अप्लाई करने का जो लास्ट डेट था PhD का, ये था एक्चुअली 15 अक्टूबर 2021। तो अभी देखिए यहाँ एक नोटिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा होगा, the last date of submission of online forms is extended up to twenty first October 2021। ठीक है, तो 15 से इसको 21 तक इसको बढ़ा दिया गया है। तो हम इसके ऊपर क्लिक करके देख लेते हैं इसका जो नोटिफिकेशन है। तो यहाँ आप देख सकते हो ये है इसका नोटिफिकेशन। ये इस नोटिफिकेशन पे मेंशन किया गया है कि जो एमफिल एंड PhD admission के लिए जो यूनिवर्सिटी का जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला था ये भी एक्सटेंड हो गया है। और नंबर वन पे देखिए यहाँ मेंशन किया गया है, the last date of submission of online forms is extended up to twenty first October 2021 रात 12 बजे तक। ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए। Then hard copies of the form may be submitted on और बिफोर ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 2021। तो ऑनलाइन सबमिट करने का डेट है 21 अक्टूबर, हार्ड कॉपी भेजने का जो डेट है यह है 25 अक्टूबर। Then number two पे यहाँ देखिए मेंशन किया गया है, इसका जो एंट्रेंस एग्जाम होगा ये होगा आपका 29 अक्टूबर 2021 को। ठीक है, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो जिन्होंने फॉर्म भरा है। ठीक है, ये है आपका फर्स्ट notification. सेकंड notification आप यहाँ देख सकते हो, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय या यूनिवर्सिटी जो एक Central University है, यहाँ का जो एडमिशन एंट्रेंस होने वाला था इसको भी अगेन रीशेड्यूल किया गया है, इसको चेंज किया गया है। तो इसके लिए जो नोटिफिकेशन है आप यहाँ देख सकते हो, मैं इसको ओपन ऑलरेडी कर चुका हूँ, इसके ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हो। तो यह है इसका न्यू शेड्यूल, इसको भी चेंज किया गया है। ठीक है, तो जिनके पास पुराना होगा आप इसको थोड़ा सा देख लेना, आपका ये नया शेड्यूल आया है। यहाँ तीन दिन के लिए एंट्रेंस होगा। First one is the seventeen twenty seven October, second one is the twenty eight October and last one is the twenty nine October. बाकी शेड्यूल आपको पता है, जैसे कि morning session, afternoon session and evening session. तो इस प्रकार का देखिए सब्जेक्ट यहाँ मेंशन किया गया है, आप देख लेना कि आप कौन सा सब्जेक्ट के लिए यहाँ अप्लाई किया था और आपका जो सब्जेक्ट का एंट्रेंस डेट कब है। ठीक है, इसका जो लिंक है सारे के सारे मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर आप इसको देख लेना एक बार। ठीक है, तो डेट यहाँ चेंज हो गया है, ये एक नोटिफिकेशन है। Then next आप यहाँ देख सकते हो, ये है Punjab University का। Punjab University का भी जो डेट है ये भी चेंज हो गया है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए ये एक नया डेट इनका मेंशन किया गया है। मैं इसको फिर से जूम कर लेता हूँ।
तो यहाँ आप देख सकते हैं ये पूरा एक रिवाइज्ड शेड्यूल यहाँ दिया गया है, ठीक है। इस शेड्यूल के हिसाब से availability of the prospectus and application forms ये छब्बीस सात, तो ये सब तो आपका पुराना था। अभी जो नया जो चेंज हुआ है आप यहाँ से इसको देख सकते हो। Candidates who have not completed their forms but have paid their requisite fee, आपने जिन्होंने ऑलरेडी पे कर दिया है परंतु एप्लीकेशन जो ये है इसको कंप्लीट नहीं किया है तो उनके लिए आपको टाइम दिया जाएगा अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है, आप अपना फॉर्म भर सकते हो। Then date and time of entrance ये आपका होगा इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। Then uploading answer key and inviting objection, ये बाकी इसका नेक्स्ट प्रोसीजर है। आपको दो चीज याद रखना है, जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है परंतु पे कर दिया है इनके लिए लास्ट डेट है अट्ठाईस दस और आपका जो एंट्रेंस होगा ये होगा आपका इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, बाकी इसका प्रोसीजर तो जो भी होगा बाद में होगा। तो आप चाहो तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ठीक है। ये हो गया आपका Punjab University की। सेकंड मैंने जो डिस्कस किया ये है आपका हरि सिंह गौर जो एक Central University है, और फर्स्ट वन इज द ये है आपका लाइक Rajasthan University. और एक Rajasthan University का और भी स्टूडेंट का जो क्वेरी है मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। ये जो शिक्षक, यहाँ देखिए दो कैटेगरी था, एक था जनरल कैटेगरी, एक था जो teachers कैटेगरी। Teachers कैटेगरी के लिए देखिए यहाँ एक इंफॉर्मेशन दिया गया है, teachers कैटेगरी में वही टीचर आएंगे जो टीचर किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी कॉलेज में, किसी भी स्कूल में यूजीसी के पे स्केल के आधार पर जो काम कर रहा है, ठीक है, उनके लिए ये ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ मेंशन किया गया है, यहाँ आप देख सकते हो। तो ये था इसका डिटेल नोटिफिकेशन, इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर आप इसको एक बार देख लीजिए। यदि आप यहाँ कहीं अप्लाई किया है तो आपके लिए तो ये जो डेट है ये बहुत हेल्पफुल होगा। So thank you, all the best.